अब देखिए, हमने ये देखा था कि early man जो है वो कभी-कभार जानवरों का शिकार कर लेता था या फिर जो है वो पेड़ के रूट्स वगैरह को खाता था, right? But the early man found it difficult to take out the roots of the plants from the ground और to kill animals with his bare hands. Early man को जो है ये मुश्किल लगा होगा कि ज़मीन से पेड़ों के जड़ों को उखाड़ना या फिर जानवरों को मारना अपने नंगे हाथों से, अपने खाली हाथों से। Because you know बच्चों की लाइक हम ह्यूमंस जो हैं, अ, हमारे पास शिकार करने का जो है मिनिमम पावर है, इन द सेंस कि हमारे पास ना तो बहुत ही मजबूत जो है पंजे हैं, ना ही हमारे पास कुछ भयानक दांत हैं, राइट, लायंस और टाइगर्स की तरह। तो फिर ऐसे में जो है शिकार करना तो हमारे लिए नेचुरली, अ, आसान नहीं होगा। और जब हम पेड़ की जड़ों को ही निकालते हैं तो उसके लिए भी जो है मजबूत पौध चाहिए, वो भी हमारे पास नहीं है। तो इसलिए जो है early man को काफ़ी मुश्किल लगा था ये कि पेड़ की जड़ों को ज़मीन से खोद के निकालना या फिर जानवरों को अपने हाथों से मारना। तो early man ने क्या किया इसके लिए? Well, so he started using stones to kill animals and to dig the ground. इसलिए उसने पत्थरों का प्रयोग करना शुरू किया जानवरों को मारने के लिए और जमीन को खोदने के लिए। देख रहे हैं ना इस पिक्चर में, वो जानवर को पत्थर फेंक के मार रहा है और इधर जो है पत्थर के नुकीले औजार से वो मिट्टी को खोद के रूट्स को निकाल रहा है, राइट। तो जब स्टोन के टूल्स का यूज करना शुरू किया early man ने, इसीलिए इस एज का नाम रखा गया है the Stone Age, जहां पर कि early man जो है स्टोन के, स्टोन के टूल्स वगैरह बनाएगा। Now, he found the stones with sharp edges were more useful for digging. He found that the stones with sharp edges were more useful for digging and killing. उसने पाया कि तेज धार वाले जो पत्थर थे वो खोदने के लिए और मारने के लिए ज़्यादा उपयोगी थे, ज़्यादा यूजफुल थे। He also used wooden sticks to scare away wild animals. उसने लकड़ी के डंडों का भी प्रयोग किया जंगली जानवरों को डराकर भगाने के लिए, उनको स्केयर अवे करने के लिए। Slowly he learned to make simple tools of stone such as hammers, choppers and axe heads. धीरे-धीरे उसने पत्थर के सिंपल औजारों को बनाना जो है सीखा, जैसे कि हैमर, हथौड़ा जिसे कहते हैं, चॉपर एंड एक्स हेड्स जो कि काटने और चीरने के काम आएंगे। He used these tools for cutting, striking and scraping just like a knife. वो जो है इन टूल्स का प्रयोग करता था काटने के लिए, मारने के लिए और खखोरने के लिए, स्क्रेप करने के लिए चाकू की तरह। He also made tools from bones. उसने हड्डियों से भी औजार बनाए।
The stone tools changed the life of the early man. पत्थर के औजारों ने आदि मानव के जीवन को बदल दिया। Now he could hunt easily and protect himself from wild animals. अब वो आसानी से शिकार कर सकता था और खुद को जंगली जानवरों से बचा सकता था। As most of the tools were made of stones, this age is called the Stone Age. चूंकि इस समय में ज़्यादातर जो टूल थे वो पत्थरों से बने थे, इसलिए इस पीरियड को, हिस्ट्री के इस पीरियड को Stone Age कहते हैं। Next big thing in the history of humans is discovery of fire. Discovery of fire जो है वो दूसरी सबसे बड़ी घटना है। No one knows exactly when or how fire was discovered. कोई ये नहीं जानता एग्जैक्टली कि कब और कैसे आग की खोज हुई थी, आग की, फायर की डिस्कवरी हुई थी। It is quite possible that the early man saw the fire breaking out in a forest. ये काफी संभव है कि early man ने जो है जंगल में आग लगते देखा। Initially he was afraid of fire. शुरू शुरू में वो आग से डरता था। Then he observed that wild animals too were afraid of fire. तब उसने ध्यान दिया कि जंगली जानवर जो थे वो भी आग से डरते थे। He also found that fire gave him warmth in cold weather. उसने ये भी पाया कि आग जो है वो ठंडे मौसम में जो है गर्मी देती थी। It also helped them to see things in dark. आग जो है वो उन्हें अंधेरे में चीजों को देखने में भी मदद करती थी। तो यानी कि early man ने जो है आग के फायदे को देख लिया था, है ना। Once he managed to light a fire with the help of embers from a jungle fire, he kept on adding dry leaves, twigs and grasses to keep it burning. अब एक बार जब वो जंगल की आग के चिंगारियों से आग जलाने में सफल हो गया, तो वो फिर वो उसी आग में जो है सूखी पत्तियां, टहनियां और घास वगैरह जो है वो डालता रहा उस आग को जलाते रखने के लिए। Soon he discovered that fire could be made by rubbing two stones together. जल्दी ही उसने ये पाया या उसने ये डिस्कवर किया कि दो पत्थरों को आपस में घसकर आग बनाई जा सकती है। It could also be made by rubbing two bamboo sticks together. दो बांस के स्टिक्स को, दो बैम्बू स्टिक्स को भी आपस में रब करके घस के जो, घस के भी ये बनाया जा सकता है था।
The early man found that fire protected him from cold. आदि मानव ने या early man ने पाया कि आग जो है वो उसे कोल्ड से प्रोटेक्ट करता था। He used to light a fire and keep it burning so that wild animals, तो वो जो है आग को जलाता था और इसे जलाए हुए रखता था ताकि जंगली जानवर जो है they would not come near him, वो उसके पास नहीं आएंगे। यानी कि वो आग का यूज जो है सिर्फ गर्मी के लिए ही नहीं, वो आग का यूज जो है जंगली जानवरों को अपने से दूर रखने के लिए भी करने लगा। He started to cook his food by roasting it in fire. वो अब अपने फूड को कुक करने लगा उसे आग में पकाकर। तो चलिए आग का एक और यूज सीख लिया early man ने। He was so much in awe of fire that later he began to worship it. Awe का मतलब होता है जब हम किसी चीज से हल्का सा डरते भी हैं और साथ साथ उसका रिस्पेक्ट भी करते हैं, उसे कहते हैं ऑ। तो वो फायर से इतना, फायर के इतने ऑ में था कि बाद में वो इसकी पूजा भी करनी उसने शुरू कर दी। नाउ कैंप में जो है इट वाज गेटिंग लेट, अब लेट हो रहा था। The group leader told the children to go to their respective tents to sleep. Group leader ने बच्चों से कहा कि भैया अपने अपने टेंट में जाओ आप सोने के लिए। He promised to continue the story of the early man the next morning. उसने जो है early man के स्टोरी को फिर अगली सुबह कंटिन्यू करने का प्रॉमिस किया। तो वेल बच्चों, इस चैप्टर में हम लोगों ने देखा कि early man जो है वो जंगल में गुफाओं में रहता था। वो जो है प्लांट्स, फ्रूट्स और <clears throat> जानवरों के कच्चे मांस को खाता था। early man ने फिर जो है पत्थर के टूल्स या औजार बनाने शुरू कर दिए। उसने जो है दो पत्थर के टुकड़ों को आपस में घिसकर आग बनाना सीखा। फायर ने उसे जो है मीट को पकाना सिखाया, खुद को जंगली जानवरों से प्रोटेक्ट करना सिखाया या प्रोटेक्ट करने में हेल्प किया, और साथ ही साथ जो है फायर ने कोल्ड वेदर में उसकी बॉडी को वार्म रखने में भी हेल्प की। Right, so well that's it for this chapter. I hope कि आपको पूरी तरह से समझ में आ गया हो। And now you can test your understanding by trying the chapter and activities. Thank you.